नमस्ते जी, मैं हूँ Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। दोस्तों, फिर से ग्यारह ग्यारह आ गया, <laughs> यानी कि ग्यारह November 2024। पिछले साल भी हमने ग्यारह ग्यारह पे बहुत ही प्यारे रिचुअल्स किए थे, जिसके रिज़ल्ट बहुत ही अच्छे हम सबको मिले थे। हम सभी ने अपने लिए साल भर के लिए manifestation लिखा था, साल भर के लिए विश लिखा था, जिसका ज़्यादातर हिस्से को हमने पूरा किया। आप लोगों के इतने सारे मैसेजेस, इतने सारे कमेंट्स, इतने सारे ईमेल्स मुझे जो आए हैं, इससे मैं समझ पाया हूँ कि उन आसान रेमेडीज़ को करके हम कितने अच्छे से आगे बढ़े। तो साथियों, फिर से नवंबर आ गया है और ग्यारह तारीख आने ही वाला है। ग्यारह नवंबर यानी कि ग्यारहवां महीना ग्यारहवां तारीख के ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पे लिखे हुए रिचुअल्स, लिखे हुए विश, लिखे हुए हमारे manifestation, लिखे हुए हमारे आने वाले जीवन की कल्पना, हमारी यादें, हमारी संवेदना, सबको मिला करके जब हम उस समय में, उस दिन में जब कुछ ऊर्जा तैयार करते हैं तो वो पूरी ज़रूर होती है। तो आइए ग्यारह ग्यारह को ग्यारह बज के ग्यारह मिनट में हमें क्या करना है पे हम चर्चा करते हैं और आज हम सीखेंगे कि कैसे पहले से भी आसान तरीके से जिन्हें हीलिंग नहीं आती, जिन्हें ध्यान करना नहीं आता, जिन्हें विश मांगना नहीं आता, वो क्रिस्टल्स के माध्यम से, चीज़ों के माध्यम से कैसे उन्हें अच्छा कर सकते हैं। लेकिन मैं आपसे पहले ही कहूँगा कि अपना सारा एफर्ट अपने मेहनत पे या अपने कर्म पे या फिर कहें अपने ध्यान पे लगाएं। ना लगे तो क्रिस्टल्स का या बाकी चीज़ों का प्रयोग करें। तो आइए हम सबसे पहले ये समझते हैं कि हमें करना क्या है, कैसे करना है। सबसे आसान और सबसे सुंदर तरीका जो मेरा तरीका है, जो मतलब मैं खुद भी करता हूँ, मेरा मतलब गुरुओं ने ही सिखाया है, लेकिन जो मैं खुद करता हूँ, ये वो डायरी है जो मैंने पिछले साल ली थी, पिछले साल जिसमें मैंने विश लिखी थी। देखो थोड़ी टेढ़ी सी हो गई है बैग में रख के, क्योंकि मैं इसे हमेशा अपने बैग में रखता हूँ। मैं आपको सुन के हैरानी होगी, मैं वो कोई धार्मिक बाबा जी वाला बैग नहीं रखता, वो पीठ में स्कूल में जो बैग रखते हैं ना, जो लैपटॉप बैग होता है थोड़ा बड़ा सा, जिसमें लैपटॉप रखने की जगह होती है, वहाँ ये कॉपी हमेशा रहती है। और जब भी मन करे, जब भी लगे कि मुझे अपने, अपने गोल्स को, अपने विशेष को देखना है, क्या करना चाहता हूँ, तो मैं उसे खोल करके देखता हूँ और जैसे ही देखता हूँ वो फिर से रिचार्ज हो जाता है। तो ग्यारह तारीख को अपने लिए ये डायरी उसी दिन लेना और उसी दिन पहले से ही प्रैक्टिस करके रखना कि लिखना क्या है। ग्यारह बजते ही अपना विश लिखना शुरू कर देना और ऐसे लिखना कि ग्यारह बज के ग्यारह मिनट का टाइम पार हो, या तो ग्यारह ग्यारह में वो पूरा हो जाए या तो पार हो। ग्यारह ग्यारह का समय उस आपके लिखने के समय से गुजरना चाहिए। चाहे फिर आप बारह बजे तक लिखें, चाहे बारह बारह लिखें, चाहे एक बजे तक लिखें, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लिखना। साथियों, मैं एक बहुत गहरी बात कहूँगा कि जो पिछले साल मैंने लिखा था, हम तो जैसे सीखते हैं ना बच्चों की तरह कुछ भी बहुत सारा लिख देते हैं, मैक्सिमम चीज़ें मैंने पूरा कर लिया, मतलब इस ब्रह्मांड ने मेरे लिए कर दिया। कितने सारे क्लासेस मेरे चले, कितना यूट्यूब में सब्सक्राइबर्स मेरे बढ़े, कितने इंस्टाग्राम में फॉलोअर्स मेरे बढ़े, फेसबुक से पैसे आने शुरू हुए। नया रास्ता, मुझे पता भी नहीं था कि फेसबुक पैसा देता है। मेरी टीम मेंबर ने हमें बताया कि फेसबुक से ही पैसा, तो पुराने ही वीडियो को फेसबुक में डालना शुरू किया और फेसबुक से नए पैसे आने शुरू हो गए। मुझे वृंदावन में डॉक्टरेट से सम्मानित किया गया। अब मैं डॉक्टर लिखना ज़रूरी ही नहीं समझता, क्योंकि वो इतना ज़्यादा मिल गया कि उससे मैं ऊपर उठ गया। और अगर हम कहें, बहुत सारे माइलस्टोन हमने पार किए। क्रिस्टल्स, ये ब्रेसलेट्स, आप सोच भी नहीं सकते ये किस कितनी ज़्यादा मात्रा में लोगों ने, आप लोगों ने इससे प्यार दिया है, इन्हें ख़रीदा है हमारे वेबसाइट से। हमारा वेबसाइट तैयार हुआ, अब तक सिर्फ ऑफलाइन फ़ोन करके आप मंगाया करते थे, वेबसाइट भी तैयार हुआ, वो विश्व में था, वेबसाइट तैयार हुआ। वेबसाइट में लोग देश विदेश से हमारे घटकों को, हमारी चीज़ों को खरीद रहे हैं। तो हमारी संस्था में बहुत पैसा आ रहा है, हमारी पूरी संस्था में इस बात की खुशी है। तो ये इससे साकार हो पाया। तो लिखना ज़रूर, क्या चाहते हो, मत सोचो पूरा होगा या नहीं होगा, आपका काम मांगना है और फिर उसके लिए योग्य बनना है। अब बस हमको लिखकर उस फ्रिक्वेंसी में तो आनी है। वो जो समय काल है बहुत ऊर्जा देता है हमें। आप सोच के हैरान हो जाएंगे कि पिछले ग्यारह ग्यारह में मैं जिन जिन लोगों से मिलना चाहता था अपने जीवन में, मैं उन लोगों से मिला हूँ। हाँ, वो बात और है कि मैं बहुत ज़्यादा शेयर नहीं करता सोशल मीडिया में कि मैं लोगों से मिलता हूँ तो फ़ोटो खींच के नहीं डालता, मेरी आदत नहीं है। तो है अपना, मैं जिन जिन जगहों पे मैं घूमना चाहता था, मैं उन जगहों पे घूमने गया हूँ, मैं उन जगहों को विज़िट किया हूँ, उस जगहों को अनुभव किया हूँ। अब उसके फ़ोटोज़ वीडियोज़ नहीं हैं क्योंकि मेरा फ़ोन निकलता ही नहीं है बाहर, इन्हीं इन्हीं कैमरों से, इन्हीं माइक से रिकॉर्ड करता हूँ चीज़ों को। तो अपनी अपनी बातें हैं। बस मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैंने बहुत कुछ पाया। पिछले साल दिसंबर में मेरे साथ एक हादसा हो गया था जिसमें मेरा चेहरा जल गया था। आप लोगों में से बहुत लोगों को पता है।
मेरे, मेरा चेहरा जल गया था, मेरे बाल बहुत हद तक ख़राब हो गए थे। अब देखिए फिर से मुंडन के बाद फिर से नए बाल कितने अच्छे आए हैं, चेहरा कितना साफ हो गया, क्लीन हो गया, थोड़ा बहुत दाग निशान बचा होगा। तो ये भी विश था। तो इस तरह से सब अच्छा होता है जी। तो लिखिए और ग्यारह ग्यारह, या तो सुबह ग्यारह ग्यारह या तो रात के ग्यारह ग्यारह लिखिए। आगे क्या करना है, यदि सुबह ग्यारह ग्यारह में आप लिख चुके हैं तो रात को ग्यारह ग्यारह में फिर से लेकर के बैठिएगा, उसके साथ प्रार्थना कीजिए, उसे पढ़िए, उस पर ऊर्जा दीजिए, उसे अपने अपनी अच्छी भावनाएँ दीजिए, अपनी, अपनी, अपने अपना संकल्प दीजिए। जो Reiki Healing जानते हैं उन्हें पता है कि उन्हें क्या करना है। फिर भी मैं एक मोटा-मोटा बता देता हूँ, अपने सारे सिंबल्स को बना करके अपने विश पर वो ऊर्जा डालिए। अपने सारे सिंबल बना करके, पेपर में बना करके अपने सिंबल्स को भी ऊर्जा दीजिए। ये सिर्फ विश के लिए नहीं है, हीलर्स को अपने सिंबल्स पे भी उस टाइम पे शक्ति मिलती है। आप अगर आप कोई क्रिस्टल पहनते हैं, उस क्रिस्टल को उस समय धारण कीजिए, उस धारण किए हुए क्रिस्टल को पहन करके ही चार्ज कीजिए, ऊर्जा दीजिए। या फिर अगर कुछ नहीं करना चाहते तो अपने ग्यारह ग्यारह उस समय टाइम पे अपने क्रिस्टल्स को अपने हाथों में रख करके, या अगर आपके पास टम्बल्स वगैरह हैं जिसको हम हीलर्स इस्तेमाल करते हैं, इन्हें अपने हाथों में रख करके उस समय प्रार्थना कीजिए इस ब्रह्मांड से कि इसे शक्ति से भरें, ताकि इस शक्ति के दम पर आप आने वाले समय में अपनी सारी हीलिंग कर सकें। किसी और के लिए अगर कोई विश मांगना चाहते हैं तो बेस्ट टाइम है ये, अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार के लिए, माँ बाप के लिए, अपने दोस्तों के लिए, किसी के लिए भी कोई अच्छा विश हो, कोई अच्छी भावना हो, कोई कुछ मांगना चाहते हैं, मांग लीजिए, बहुत अच्छा समय है। ठीक है जी। तीसरा, जिनके पास रेकी विश बॉक्स है, विश बॉक्स में अपना चिट रखने का सबसे बेस्ट टाइम है। अगर आपके पास पायराइट क्रिस्टल होगा तो उसके साथ विश रखना। पायराइट क्रिस्टल अगर धन से जुड़ा हुआ कोई विश है तो ज़रूर रखना, और आप देखेंगे कितना जल्दी साकार होता है चीज़ें। तो जो भी आप रिचुअल आज तक किए हैं उसे उस ग्यारह ग्यारह और ग्यारह ग्यारह समय पे ज़रूर से करना, आप देखेंगे कितना बरकत मिलेगा। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि अपने विश को लिख के भूलना नहीं, रोज़ याद करना है, रोज़ देखना है उसे, जब भी आपको लगे कि कुछ मिस हो रहा है। इनफैक्ट मैं आपको एक बात बोलूँगा दोस्तों कि ये जो है ये इतनी शक्तिशाली चीज़ है, क्योंकि ग्यारह ग्यारह में जब हम इसको लिखते हैं तो इतनी शक्ति से भर चुका होता है ये कि जब भी आप हताश, फ्रस्ट्रेटेड, उदास महसूस कर रहे होते हैं, उस समय आप सिर्फ इसे खोल करके देखेंगे और आपको उससे ही शक्ति मिलनी शुरू हो जाएगी। आप फिर से चार्ज हो जाएंगे कि इतना कुछ करना है, इतना कुछ लेना है, इतना कुछ बनाना है, इतना कुछ संभालना है, इतना कुछ बन जाना है, इतना कुछ प्राप्त करना है, इतने कुछ को प्राप्त होना है।
तो ये है ग्यारह ग्यारह दिन और समय की महिमा। हीलर्स अपने सिंबल्स को ज़रूर चार्ज करना, मंत्र जाप जो करते हैं मंत्र जाप ज़रूर करना, चाहे कैसे भी माला हो, चाहे क्रिस्टल सेवन चक्रा क्रिस्टल्स की माला हो, चाहे रुद्राक्ष हो, रुद्राक्ष की माला हो या स्फटिक की माला हो, ज़रूर करना, क्योंकि बेटा उससे इस्तेमाल करने से, उसमें इंचेंट करने से ही उसकी शक्ति बढ़ती है। मैं हमेशा बोलता हूँ क्रिस्टल्स में अपनी क्षमता नहीं होती, वो एक बैटरी की तरह होता है जो चार्ज होता है आपकी ऊर्जा से। तो आशा करता हूँ ग्यारह ग्यारह पर ये चर्चा आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। बहुत सहज, बहुत सरल, बहुत ही सिंपल चर्चा है। ग्यारह ग्यारह पे बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होने की ज़रूरत नहीं है, जितना सहजता से करें उतना अच्छा होगा। ठीक है जी। एक बहुत गहरी बात जान लीजिए, गर्म होने के लिए ठंडा होना पड़ता है, शक्तिशाली बनने के लिए हल्का होना पड़ता है। अपने आप को बहुत ज़्यादा फोर्स नहीं करना कुछ भी बनने के लिए, बहुत ज़्यादा अपने आप को कसाव में मत रखना, अपने आप को ढीला छोड़ना है। जो हो वैसे बन जाओ, जो हो वैसे बन जाओ, क्योंकि आपको मदर नेचर ने ऐसे ही बनाया है। और उसके बाद जब एकदम सहज हो जाएंगे, एफर्टलेस एफर्ट में आ जाएंगे, तब जाके आप वो प्राप्त करेंगे या उस चीज़ को प्राप्त होंगे जो आप चाहते हैं। ठीक है, बहुत गहरी बात है, समझ थोड़ी देर से आएगी। <laughs> चलिए जी, मिलते हैं आने वाले अध्यायों में, तब तक के लिए नमस्ते है जी।